राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं sima सिंह आप सभी धर्म प्रेमियों को सादर प्रणाम करती हूँ। आज मैं आपको पीपल पथवारी की एक प्राचीन कहानी सुनाने जा रही हूँ। सभी कहानियों के साथ में पीपल पथवारी की कहानी जरूर सुननी चाहिए, इससे बहुत पुण्य धर्म मिलता है। पहले सुनी हुई सभी कहानियों का पुण्य धर्म तभी मिलता है जब पीपल पथवारी की कहानी सुनी जाए। आइए अब हम पीपल पथवारी की कहानी सुनते हैं। बात बहुत पुरानी है। एक गांव में दो व्यापारी रहते थे। वे दोनों ही छोटे किसानों के यहाँ से अनाज खरीदकर बड़ी अनाज मंडी में बेचने जाया करते थे। उसी गांव में एक मजदूर भी रहता था। तब एक बार की बात है, वे दोनों व्यापारी अनाज बेचने के लिए बड़ी मंडी में जा रहे थे। एक किसान की ट्रैक्टर ट्रॉली में धान भरा हुआ था तो दूसरे किसान की ट्रैक्टर ट्रॉली में चीनी के कट्टे भरे हुए थे। वे दोनों अनाज बेचने के लिए खुद के गांव से शहर की बड़ी मंडी में जा रहे थे। तब गांव में सड़क के किनारे एक बुढ़िया माई उन्हें बैठी हुई मिली। सबसे पहले धान बेचने वाला व्यापारी उधर से गुजरा। तब उस बुढ़िया माई ने उस ट्रैक्टर ट्रॉली वाले से कहा, अरे बेटा, मेरी मदद कर दो। बेटा, तुम्हारी ट्रैक्टर ट्रॉली में क्या भरा हुआ है? तब वह व्यापारी सोचने लगा कि यह बुढ़िया कहीं कुछ मांग न ले। तो उसने बुढ़िया माई से कहा कि बुढ़िया माई, मेरी ट्रैक्टर ट्रॉली में तो खाली बारदाने भरे पड़े हैं, अर्थात कि खाली बोरियां पड़ी हैं। बुढ़िया ने कहा कि बेटा, तेरी वाणी सत्य हो। थोड़ी देर बाद दूसरा व्यापारी उधर से गुजरा। उसको भी बुढ़िया माई ने कहा कि बेटा, मेरी मदद कर दो। बेटा, तुम्हारी ट्रैक्टर ट्रॉली में क्या भरा हुआ है? तो दूसरा व्यापारी भी झूठ बोल गया। उसने कहा, अरे बुढ़िया, क्या लेने की इच्छा है? मेरी ट्रैक्टर ट्रॉली में तो नमक की बोरियां भरी है, जबकि उसकी ट्रैक्टर ट्रॉली में चीनी के कट्टे भरे हुए थे। बुढ़िया ने कहा, ठीक है बेटा, तेरी वाणी सत्य हो। थोड़ी देर बाद एक गरीब मजदूर उधर से निकला।
उसके सिर पर एक गठरी थी। गठरी में उसका कुछ सामान था, उसके कुछ कपड़े थे। बुढ़िया ने उसे भी पूछा, बेटा मेरी मदद कर दो, बेटा तेरी पोटली में क्या है? तो मजदूर बोला, बुढ़िया माई मेरी पोटली में तो कुछ मेरे कपड़े हैं, चार रोटी और एक कांदा है और थोड़ा सा गुड़ है। बताओ बुढ़िया माँ, मैं तुम्हारी क्या मदद करूं? तो बुढ़िया माई उस मजदूर से बोली कि बेटा मुझे बहुत भूख लगी है। तब मजदूर बुढ़िया माई के पास गया। उसने अपनी पोटली खोली। पोटली में से चार रोटियां, कांदा और गुड़ निकाला और बुढ़िया माई को खाने के लिए दे दिया। बुढ़िया माई ने भर पेट रोटी खाई और वह मजदूर से बोली कि बेटा जैसे मेरा पेट भरा है वैसा ही तेरा घर भर जाए। मजदूर खुशी खुशी बुढ़िया से आशीर्वाद लेकर आगे चल पड़ा। अभी वह थोड़ी दूर आगे गया ही था कि तभी उसे महसूस हुआ कि उसकी पोटली में वजन भारी हो गया है। उसने पोटली खोल कर देखा तो उसकी पोटली सोने चांदी और धन से भरी हुई मिली। मजदूर ने पीछे मुड़कर देखा तो उसे वो बुढ़िया दिखाई नहीं दी। तब वह समझ गया कि यह बुढ़िया माई और कोई नहीं, पथवारी माता ही थी। उसने वहीं बैठकर चार पांच कंकड़ लिए और रोली मोली जल गुड़ रखकर पूजा करने लगा और पथवारी माता को वहीं बैठकर ढोक लगाने लगा। उधर जब वे दोनों व्यापारी मंडी में पहुंचे तो धान वाले व्यापारी की ट्रॉली में खाली बोरियां पड़ी हुई मिली और चीनी वाले व्यापारी को चीनी की जगह नमक की बोरियां मिली। तब वे दोनों जोर जोर से चिल्लाने और रोने लगे। कहने लगे कि घर से तो हम धान और चीनी की बोरियां लेकर निकले थे, मंडी तक आते आते कैसे गायब हो गई। धान की जगह खाली बोरियां और चीनी की जगह नमक के कट्टे कहाँ से आ गए। तब उन दोनों व्यापारियों ने एक दूसरे से पूछा कि तुम्हें रास्ते में कौन मिला था। दोनों ने ही एक दूसरे से कहा कि मुझे रास्ते में सड़क के किनारे बैठी हुई एक बुढ़िया माई मिली थी। वो मुझसे मदद मांग रही थी और पूछ रही थी कि तुम्हारी ट्रॉली में क्या भरा हुआ है, लेकिन मैंने उसे झूठ बोल दिया।
तब वो दोनों ही एक दूसरे से अपनी बात कहने के बाद वो समझ गए कि हमें वापस उसी बुढ़िया के पास जाना चाहिए, वही हमारी मदद करेगी। तभी वे दोनों ट्रॉलियां लेकर वापस गांव की सड़क की ओर मुड़ गए। आधे रास्ते में ही उन्हें एक मजदूर दिखाई दिया जो सड़क के किनारे बैठा पथवारी पूज रहा था। तब उन दोनों व्यापारियों ने उस मजदूर से पूछा कि अरे भाई, क्या तुमने किसी बुढ़िया को बैठे हुए देखा था क्या? तब वह मजदूर बोला कि वह बुढ़िया तो पथवारी माता जी थी। फिर उस मजदूर ने खुद के साथ बीती हुई घटना उन दोनों व्यापारियों को सुनाई। तब उन व्यापारियों ने भी अपनी अपनी घटना उस मजदूर को सुनाई। तब मजदूर ने उन दोनों व्यापारियों से कहा कि अरे भाइयों, आप लोगों को झूठ नहीं बोलना चाहिए था। तब व्यापारियों ने कहा कि अब हमें पथवारी माता कहाँ मिलेंगी, हम अपनी गलती की क्षमा मांगना चाहते हैं। तो मजदूर बोला, पथवारी माता तो हर पत्थर में, हर कंकड़ में मौजूद है। व्यापारी बोला, क्या ये चार पांच कंकड़ जिनकी तुम पूजा कर रहे हो, क्या इसमें भी पथवारी माता है? तो वह मजदूर बोला कि हाँ, इसमें भी पथवारी माता है। तब वे दोनों व्यापारी भी वहीं बैठ गए और मजदूर की बात पर विश्वास करके वहीं पर उन चार पांच कंकड़ों की पूजा करने लगे और अपनी गलती की और झूठ बोलने की माफ़ी मांगने लगे कि हे पथवारी माता, हमें माफ़ कर दो। तभी वहाँ पथवारी माता प्रकट हुई और उनका पहले जैसा था सब वैसा कर दिया। तो हे पथवारी माता, जैसे आप उस मजदूर के ऊपर प्रसन्न हुई वैसे सबके ऊपर होना, कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुक्कारा भरने वाले की। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। कार्तिक, बैसाख, माघ और पुरुषोत्तम मास और शीतला माता की पूजा के साथ पथवारी माता की पूजा करते हैं और कहानी सुनते हैं। कहते हैं कार्तिक, माघ, वैशाख और पुरुषोत्तम मास, साथ ही शीतला सप्तमी के दिन शीतला माता की पूजा करने के बाद पथवारी माता की पूजा करनी चाहिए। कभी भी कहीं पर शुभ यात्रा करने जा रहे हों तो यात्रा करने से पहले पथवारी माता की पूजा करने के बाद यात्रा करनी चाहिए। इससे यात्रा शुभ, मंगलमय, फलदायी होती है। इस तरह आज मैंने आपको पथवारी माता की कहानी सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको ज़रूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।